नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान NIOS के स्टूडियो में आपका पुनः पुनः स्वागत अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय पुरी उड़ीसा से आप सबके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रमांतर्गत बाईसवें पाठ मनुमत्स्य कथा के भाग दो के अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। इस पाठ में हम लोग मनुमत्स्य कथा से संबंधित छठे सातवें मंत्र रूपी ब्राह्मण भाग का अध्ययन करेंगे और मंत्रों के पश्चात अंतिम भाग में हम इस कथा के सार और पाठ सार के रूप में अध्ययन करेंगे। अग्रिम ब्राह्मण है मनुमत्स्य संवाद के मध्य ही। तमेवं भृत्वा समुद्रमभ्यवजार स यतिथिं तत्समां परिदिदेश ततिथिं समां नावमुपकल्प्य उपासाञ्चक्रे स औघ उत्थिते नावमापेदे तं समत्स्य उपन्यापुप्लुवे तस्य शृगे नावः पाशं प्रतिमुमोच तेनैतमुत्तरं गिरिमतिदुद्राव। ऐसा ब्राह्मण पाठ उपलब्ध होता है। पुनर् एक बार मैं इस ब्राह्मण का पाठ करता हूं। तमेवं भृत्वा समुद्रमभ्यवजहार स यतिथिं तत्समां परिदेश ततिथिं समां नावम् उपकल्प्य उपासाञ्चक्रे स औघ उत्थिते नावमापेदे तं स मत्स्यः उपन्यापुप्लुवे तस्य शृंगे नावः पाशं प्रतिमुमोच तेन एतमुत्तरं गिरिम अतिदुद्राव। ऐसा पाठ ब्राह्मण के रूप में उपलब्ध होता। इसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुमत्स्य संवाद के मध्य में तम मत्स्यम तथैव पालयित्वा मनुः तम आदाय समुद्रम जगाम। जिस प्रकार मछली ने अपने पालन पोषण के लिए आचार्य मनु से निवेदन किया था, उसके निवेदन को स्वीकार करते हुए मनु ने उस मछली को उसी प्रकार पालन पोषण किया और उसको बड़े हो जाने पर उसको लेकर के समुद्र गए। समत्स्यः यस्मिन् वत्सरे नौका निर्माणाय उक्तवान्, तस्मिन् वत्सरे एव मनुः नौकां निर्मितवान्। जिस समय नौका बनाने के लिए संदेश मछली के द्वारा दिया गया था, ठीक उसी काल में आचार्य मनु ने, महर्षि मनु ने नौका निर्माण करवाया।
तस्मिन् प्लावने सति नौकाम आरूढ़वान। और जब समुद्र में जलप्लावन हुआ, जब समुद्र अपनी सीमा का उल्लंघन करते हुए समग्र सृष्टि को जलमय करने लगा, उस समय मनु नौका पर आरूढ़ हो गए। स मत्स्यः तस्य समीपे तरन आगतवान। और वही बड़ी मछली जिसको समुद्र में आचार्य मनु ने प्रवाहित किया था, वह तैरते हुए स मनु के समीप, उस जहाँ मनु नौका पर आरूढ़ हुए थे, उस नौका के समीप आ गई। किंच तस्य श्रृंगेण सह नौकायाः रज्जुबंधनम चकार। महर्षि मनु ने उस मछली के श्रृंगों के साथ उस नौका का रस्सी बाँध दिया। ततः तम आदाय उत्तरगिरिम गतः। और इस प्रकार उस मछली ने आचार्य मनु को उनके नौका जो श्रृंग मछली के श्रृंगी से बंधी थी, उस नौका को वहाँ से ले जा करके उत्तर की तरफ़ विशाल पर्वतखंड में ले गई। भाष्यकारों के मत से वह हिमालय का क्षेत्र था। अग्रिम ब्राह्मणात्मक मंत्र इस प्रकार है। सहोवाच अपीपरं वै त्वा वृक्षे नावं प्रतिबध्नीष्व तन्तु त्वा मा गिरौ सन्तम् उदकमन्तश्छैत्सीत यावद्यावत् उदकं समव समवायत् तावत् तावत् अन्व वपसर्पासि इति सः तावत् तावत् एव अन्ववससर्प। तदप्येतदुत्तरस्य गिरेः मनोरवसर्पणमित्यौघो हताः सर्वाः प्रजाः निरुवाह्यथेह मनुरेवैक परिशिषे। ऐसा मंत्र रूपी ब्राह्मण प्राप्त होता है छठे ब्राह्मण के रूप में। इसमें कहा गया, समत्स्यः उक्तवान, जब उत्तर की ओर जा रहा मछली बोला, अहम त्वाम अपास्यम, अधुना नौकायाः वृक्षेण बंधनं कुरु। हे मनु, मैं आपको दूर ले आई हूँ और अब आप अपनी नौका को वृक्ष से बाँध दीजिए। पर्वते विद्यमाना तव नौका समुद्र जलेन छिन्ना न स्यात्। क्योंकि आप पर्वत के समीप प्राप्त हो गए हैं तो पर्वतारूढ़ आपकी नौका समुद्र के द्वारा छिन्न भिन्न नहीं की जा सकती। यदैव नौका जलम प्रति गच्छेत तदैव त्वं नौकायाः अवतर इति। जब नौका जल के प्रति जाने लगे तो आप नौका से नीचे उतर आए। तदा मनु अवतार। मनु मत्स्य मछली के इस संवाद को सुन करके जब नौका उनका जल में प्रवाहमान हो रहा था, उस समय नौका से नीचे आ गए। ततः उत्तर पर्वतस्य तत्स्थानम अवतरण मार्गः अपसर्पणम इत्यनेन ख्यातः। और उन्हीं मनु के उतरने के कारण उत्तर पर्वत स्थित वह जो स्थान है, हिमालय रूपी स्थान, वह अपसर्पण इस नाम से विख्यात हुआ। तेन प्लावनेन समस्ताः प्राणिनः परिप्लुताः, केवलं मनुः एव तत्र अवशिष्टः आसीत्। उस समुद्र के परिप्लावन से, समुद्र समुद्र के द्वारा समस्त प्राणियों को जलमग्न किए जाने रूपी क्रिया से और उस बाढ़ उस तूफान रूपी कर्म से सभी प्राणी जलमग्न हो गए, जल में लुप्त हो गए, केवल मनु मात्र एक अवशिष्ट बच गए। इस प्रकार हमने मनुमत्स्य कथा के ब्राह्मण मंत्र रूपी संवादों को पढ़ा। अब उसके कथा को संक्षेप रूप में यहाँ प्रस्तुत किया जाता है। अथ कदाचित् प्रातः हस्तप्रक्षालनाय महर्षेः मनोः कृते तस्य भृत्यः जलम् आनीतवान्। तदा हस्तप्रक्षालन समये कश्चित् क्षुद्रः मत्स्यः मनोः हस्ते पतितः। स मत्स्यः मनुम् उक्तवान् यत् इदानीं भवान् मां पालयतु, वरम् अहं त्वां परिपालयिष्यामि। कस्मात् मां पारयिष्यसि इति मनुना पृष्टे सति सः मत्स्यः अवोचत यत् भाविनि काले कश्चन महान् औघः पृथिव्याः सर्वाः इमे प्रजाः देशान्तरं प्रापयिता, ततः औघात् अहं भवन्तं पारयिष्यामि इति। किसी दिन किसी समय प्रातः काल में मनु को हस्त प्रक्षाल हस्त प्रक्षालन के लिए उनके भृत्यों के द्वारा जल लाया गया था और उस जल के द्वारा जब मनु हस्त प्रक्षालन कर रहे थे, उस समय एक छोटी सी मछली उनके हाथ में आई जल के द्वारा, जल में रहते हुए। वह मछली मनु को बोली कि हे मनु, आप वर्तमान में मेरी रक्षा करें, बाद में मैं भी आपकी रक्षा करूंगी। मनु ने छोटी सी मछली के इस संवाद को देख करके आश्चर्य के साथ मछली को पूछते हैं कि आप कैसे मेरी रक्षा करेंगे, किस भय से मेरी रक्षा करेंगे। ऐसा जब मनु पूछते हैं तो मछली उनको उत्तर देते हुए कहती है कि भविष्य काल में एक महान तूफान आने वाला है, समुद्र में प्लावन आने वाला है और उसमें पृथ्वी में समस्त प्रजा, जो पृथ्वी के प्रजा हैं, वे अन्य स्थानों में चले जाएंगे, समुद्र में आप्लावित हो जाएंगे और मैं उस औघ से, उस तूफान रूपी कर्म से मैं आपकी जो घातक है उस कर्म से मैं आपकी रक्षा करूंगी। तदा कथम मत्स्यः भरणीयः इति मनुः पृष्टवान्। मत्स्य को कैसे संरक्षण किया जाएगा, ऐसा कैसे मैं आपका पालन पोषण करूं, यह मनु ने पूछा। उत्तर देते हुए मछली कहती है, मत्स्यः उत्तर रूपेण उक्तवान् यत् यावद् वयं मत्स्यः क्षुद्राः तिष्ठामः तावत् प्रतिपदं विपद् भवति। ज्येष्ठा मत्स्या एव प्रायशः कनिष्ठां मत्स्यान् गिलन्ति। अतः आदौ माम् एकस्मिन् कुम्भ्यां पोषयतु, परं यदा बृहत्कायः भविष्यामि तदा पुष्करिणीं खनित्वा तत्र मां पालयतु। ततोपि यदा बृहत्कायः भविष्यामि तदा तदा समुद्रं मां नयतु इति। तथा यथोक्तं कार्यं मनुना सम्पादितं। शीघ्रं स मत्स्यः एकः महामत्स्यः सञ्जातः।
जब मनु पूछते हैं मछली को कि मैं कैसे आपका पालन करूँ, वो उत्तर देते हुए मछली कहती है, मछली कहता है कि जब हम लोग छोटे जब तक रहते हैं, तब तक हमें बड़ी विपत्ति होती है, हमारा जीवन संकट में रहता है, बड़ी मछलियाँ हम लोगों को ही खा लेती हैं। अतः मुझे एक कुंभी में, कलश में रख करके मेरी रक्षा करें। जब मैं बड़ी हो जाऊँ, कलश में नहीं आ सकूँ, तब एक आप तालाब बना करके, पुष्करिणी बना करके, सरोवर बना करके उसमें मुझे रख दें, उस प्रकार से मेरी रक्षा करें। और उसमें भी जब मैं बड़ी हो जाऊँ तो मुझे आप वहाँ से लेकर के समुद्र में ले जाएँ, समुद्र में रख दें। समुद्र में रहने पर, बड़ी होने पर मैं किसी के द्वारा खाई नहीं जाऊँगी, तब मुझे कोई विपत्ति नहीं होगी। ऐसा बोलने पर मनु ने मछली को उनके कहे के अनुसार संरक्षण कर्म किया। धीरे धीरे शीघ्र ही अत्यल्प काल में ही वह मछली एक महामछली, बड़ी मछली के रूप में परिणत हो गई। मत्स्यः मनुम अवोचत यत् यथा कालम तदौघः आयांता, आगंता। मनु ने कहा, मछली ने मनु को कहा कि वह निश्चित रूप से अपने निश्चित समय पर वह औघ, वह तूफ़ान आएगा। तस्मात् एकाम नावम निर्माय मम प्रतीक्षां करिष्यति। हे मनु, आप एक नाव बनाकर मेरी प्रतीक्षा करना। औघे उत्पन्ने सति भवान नावम आरोक्षति। जब औघ उत्पन्न होगा, जब समुद्र में तूफ़ान आएगा तो आप उस नाव में आरूढ़ हो जाना। अहम भवंतम पारयिष्यामि, आपको मैं उस औघ से पार कर दूँगी, दूसरे स्थान पर ले जाऊँगी। सर्वम श्रुत्वा मनु तम मत्स्यम समुद्रम अनयत। सब कुछ सुन करके मनु, मछली के द्वारा सब कुछ सुन करके मनु ने उस मछली को समुद्र में ले गया। यथा कालम मनु नावमेकाम निर्माय समुद्र तटे मत्स्यस्य प्रतीक्षां कुर्वन् तास्ते। मनु निश्चित समय पर एक अच्छे नाव का निर्माण करके समुद्र तट में गए और मछली की प्रतीक्षा करने लगे। औघे उत्थते मनु नावम आरूढ़वान। जब मछली के द्वारा भविष्यवाणी किया गया औघ उत्पन्न हुआ, समुद्र में जलप्लावन आया तो मनु उस नाव के ऊपर आरूढ़ हो गए। समत्स्यः नौकायाः रज्जुम स्वशृंगे बद्ध्वा उत्तर दिशि पर्वतम अतिक्रम्य अगच्छत। वह मछली नाव के पास आई और अपने श्रृंगों से रस्सी के द्वारा उस नाव को बांधी और उत्तर दिशा की ओर पर्वतारूढ़ हो गई। ततः मत्स्यः मनुम अब्रवीत यत् सांप्रतं भवान पिबत पर्वत उत्तीर्णः औघात उत्तीर्णः। अब आप जो है उत्तीर्ण हो गए परीक्षा से, अब आप उस तूफ़ान से पार कर गए, अब आप सुरक्षित हैं।
अत्र उदक समीपम अतिक्रम्य कस्मिंश्चित् वृक्षे नावं बध्नातु। अब यहाँ पर जल की सीमा को पार करके किसी वृक्ष में अपने नाव को बाँध लीजिए। यावत् जलम अपसरति तावत् भवानपि तदनु अस्मात् स्थानात् नीचैः अवतरेत। जब जल धीरे धीरे हटने लगेगा तो आप भी अपने इस स्थान से नीचे आ जाइएगा। मनु अपि तदवत नीचे ही अवतार। जल जब अपनी मूल अवस्था में नीचे की ओर जाने लगा तो मनु भी उस नौका से भूमि पर आए। तेन औघेन सर्वाः प्रजाः निःशेषेण जलनिमग्नाः गतप्राणाः संजाताः। उस औघ के द्वारा, उस तूफान से सभी मनुष्य रूपी प्रजा निश्चित रूप से जलमग्न हो गए, सब मृत्यु को प्राप्त हो गए। मनु तो एकः एव जीवितः अवर्तत। मनु एकमात्र जीवित प्राणी अवशिष्ट रह गए। किंच तस्मादेव मनोः मनुष्याणाम उत्पत्तिर्जाता इति, मनुष्या मानवा इति कथ्यन्ते। और इसलिए ही कहा जाता कि मनुष्यों की उत्पत्ति मनु से ही हुई है, इसलिए मनुष्यों की एक संज्ञा मानव ऐसा है। इस प्रकार रमणीय मनुमत्स्य संवाद आपके अध्ययन के लिए प्रस्तुत हुआ। धन्यवाद।